नमस्कार, मैं हूं sukriti roy चैटर्जी और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। उम्र बढ़ने के साथ बालों का सफ़ेद होना प्राकृतिक प्रक्रिया है। बाल सफ़ेद इसलिए होते हैं क्योंकि बालों को रंग देने वाले मेलानिन का उत्पादन उम्र के साथ कम होने लगता है और ऐसे में जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे बाल सफ़ेद होते जाते हैं। हालांकि वक्त से पहले बालों का सफ़ेद होना किसी बड़ी समस्या से कम नहीं है। हार्मोनल और वातावरणीय कारणों की वजह से कम उम्र में बालों के सफ़ेद होने की समस्या होने लगती है। वैसे तो बालों के समय से पहले सफ़ेद होने का कोई सटीक कारण नहीं, लेकिन कुछ ऐसी स्थितियां हैं जिनको इस समय से जोड़कर देखा जा सकता है। इसमें आनुवांशिक कारक, हाइपोथायराइडिज्म, प्रोटीन की कमी, मिनरल्स की कमी, विटामिन की कमी, विटिलिगो, तनाव, दवाओं के साइड इफेक्ट्स आदि शामिल हैं। महिला हो या पुरुष, दोनों ही इस समस्या से जूझ रहे हैं और कम उम्र में ही हेयर डाई या कलर आदि का इस्तेमाल करने को मजबूर हैं। आयुर्वेद में बालों के झड़ने को खालित्य और बालों के समय से पहले सफेद होना पलतिया के रूप में जाना जाता है। खालित्य और पलतिया दोनों को शुद्ध पाटिक विकार माना गया है, जिसका मतलब पित्त दोष असंतुलन है। बता दें कि पित्त शरीर के तापमान को बनाए रखने में मददगार है और भूख को नियंत्रित भी करता है। इसमें असंतुलन होने से समय से पहले बाल सफेद होना, दृष्टि संबंधित समस्याएं, बुखार आदि परेशानियां हो सकती हैं। वहीं दो चम्मच आंवला पाउडर और तीन चम्मच नारियल तेल को एक बर्तन में लें और पाउडर घुल जाने तक गर्म करें। तेल ठंडा हो जाए तो इसे बालों की जड़ों में लगाकर मसाज करें। रात भर इसे बालों में लगा रहने दें। ये प्रक्रिया हफ्ते में दो से तीन बार करें। समय से पहले और लगातार सफ़ेद होते बालों पर रोक लगेगी और आपको एक महीने में ही इससे फ़र्क भी महसूस होगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।